सबसे पहले सुप्रभाद सभी विद्याजियों को और इसा राजी मुक्त विश्वी त्याले की इस ओनलाइन कक्षा के स्रिंखाम में मैं पुना एक बार आप सभी विद्यातियों का हार्दिक आवहार और स्वागत करता हूँ कि आप लोगों ने अपना समय दिया निगंतर अपना समय देते जा रहे हैं विद्यातियों को सबसे बड़ा धनेवाद मैं बार-बार इस वज़े से देता हूँ कि कोई भी कक्षा बिना विद्यातियों को पूर्ण नहीं हो सकती इसने सबसे बड़ा धनेवाद के आप लोगो को कि आप लोग नियमित रुप से कक्षा से जूटते हैं और आज का जो हमारा विशय है कृष्ण भक्ति काव्य जिसके अंतर करेंगे और इस विशय को पढ़ाने के लिए जो विशय विशय के आज हमारे सब जूट चुके हैं उसका भी बहुत-बहुत धनेवाद सर का नाम गौक्टर राजेश गरग है बहुत-बहुत बहुत-बहुत स्वागत आपका और आपके बाद मैं भी हमारे उडिशा के मेधावी विद्यारतियों और भक्ति कविता की जो उद्भव भूमी है प्रारंभ भूमी है ऐसी भूमी के आप और अपने विद्यारतियों का बहुत-बहुत स्वागत बहुत-बहुत अभिनन्दन करता हूँ आज का जो आज का जो विशय है जो आपसे तै हुआ है वो है कृष्ण भक्ति कविता जो की हमारी विरासत की कविता है भारत की संस्कृति को अभिवक्त करने वाली कविता है एसी कविता और उस कवि के महानतमाचारे जिन्हें साहित्यकारों ने सूर कहा है सूर सूर तुलसी ससी उलूगन के सवदास अब के कभी खद्योत समझता करत प्रकास ऐसे साहित्य जगत के सूर सूर दास को केंद्र में रखकर हम दो विशयों पर आज अपने विद्यार्थियों से चर्चा करने वाले हैं एक विशे है विने के पद जो पाठे क्रम में है और दूसरा विशे है विशे है ब्रमर गीत अंस सूरदास के सूर सागर का ब्रमर गीत अंस अजे दो विशेयों पर चर्चा करें। दरसल पाठिक्रम में इन दो विशयों को रखने की योजना बिलकुन इस पश्ठ है, जब हम विनय के पद पढ़ते हैं तो हम सूर की भक्ति को जानना चाहे थे, जब हम ब्रहमर्गीत का पद पढ़ते हैं तो हम सूर के स्रंगार के वियोग, सैयोग और वियोग दोनों पदों के माध्यम से और दूसरा है सूर के संगार वरणन को विशेश रूप से विरह वरणन को द्यान में रखना प्रमरगीत प्रसंग के माध्यम से ऐसी दो चर्चाएं हम लोग करेंगे आचारे रामचंद्र शुकल का नाम हमारे विद्यार्थी जरूर जानते हों शुकल जी की एक टिपणी जरूरी है और हर विद्यार्थी को सूर्दास पर शुकल जी की वह टिपणी जाननी चाहिए तिपणी है की साहित के इतिहास में लिखते हैं शुकल जी की जयदेव की देववाणी इसनिक धपीउश धारा जो काल की कठोरता से दब गई थी अवसर पाकर मिथिला की अमराईयों में विद्यापति के कोकिल कंठ से प्रकट हुई ये तो एक फेज है फिर कहते हैं आगे चलकर ब्रज के करील कुण्यों के बीच फैलकर मुर्जाय मनों को सीचने लगी आचारियों की छाप लगी आठ विणाएं भगवान कृष्ण का क इरतन करने के लिए उटी और इन विणाओं में सबसे सुरीली और मधुर जहंकार अंधे कभी सूरदास की विड़ा की थी देखिए साहित्य का पुरोधा सूरदास को कैसे इसमरण करता है यह नहीं कहता कि वो सास्त्र का आचारे है यह नहीं कहता कि वो कावशास्त्र का मर प्रमग्य है यह कहता है कि सूर की विशेस्ता क्या है वीडा के जंकृत तारों से कृष्ण भक्ति का रस सामान्य जन के मन में प्रविष्ट करा देना ऐसा इस्मरण आचारे शुक्ल करते हैं आचारे शुक्ल में कविता का इस्मरण नहीं किया वीडा का इस्मरण किया है और वीडा भी कैसी जो जंकार है जिस वीडा में ये जंकार कैसी जो मनुष्य के मन को जंकृत कर दे मनुष्य के मन को पियूस से भर दे अमृत से भर दे उसे भक्तिभाव की तरफ ले जाए ऐसा महान कभी सूर्दास के विशे में बात करने के पहले उस परंपरा को जानना पड़ेगा जिस परंपरा के कभी हैं सूर्दास हमारे यां स्रीमद भागवत नाम का एक बहुत प्रसिद्ध गरंथ है सभी विद्यार्थी उस गरंथ का नाम जानते होंगे स्रीमद भागवत गरंथ में एक बढ़ा काम पवराडी कालवह हुआ इस देश के और वह कौन से काम था ज्यान पर भगवान को जाने आत्मा को जाने परमात्मा को जाने जगत को जाने शरीर को जाने जगत की रचना को जाने ऐसा जो ज्ञान मार्ग है भगवान संकराचारे द्वारा प्रतिपादित इस ज्ञान मार्ग से इतर मनुष्य के मन को प्रेम से भर देने वाला एक भक्ति मार्ग, मनुष्य के हरदें को करुणा से भर देने वाला एक भक्ति मार्ग, मनुष्य के हरदें में सुख भ पर भक्ति की विजय का सास्त्र है स्रीमत भागवत गीता और जब उस स्रीमत भागवत गीता से प्रेरणा लेते हैं सूरदास जी तो ये अकारण नहीं है क्यों कि ज्यान के तो बहुत सारे ग्रंत हैं सूरदास तो विद्वान आदमी थे तो उन्होंने वेदों का संदर्व क पुराणों में जो क्रश्न कथाएं थी उन कथाओं के ज्ञान पक्ष का संदर्व क्यों नहीं लिया उन्होंने संकराचारे के अद्वाइत वेदान्त का वहीं संदर्व क्यों नहीं लिया आखिर क्या कारण है कि उन्हें पुष्ट इमार्ग के आचारे वल्लभाचारे अध तर से दक्षिन तक यात्रा कर भागवत धर्म की प्रतिष्ठा की सनातन धर्म की प्रतिष्ठा की ऐसे संकराचारी उन्हें प्रिय नहीं लगते तो ऐसा कोई कारण तो होगा न पूरी संस्कृति में विमर्ष का केंद्र संकराचारी है उसमें विमर्ष केंद्र में कौन है भ भगवान बुद्ध को अगर किसी बात परा पति है तो संकरा चारे प्रतिपादित माड़ परे आपति है जैनियों को पूरे विश्व को क्यों कि संकराचारे मूल हैं भारत की आतमा का मूल हैं लेकिन इस मूला करने का काम सुर्दाष जी ने किया है. और इस तर्ष्टि से हम सुर्दाष को इसलिए महत्वपूर्ण बड़र मांते हैं. क्यूंदे की का लाग भक्तिमार्ग में भी कैसी भक्तिमार्ग करुणा से भरा भक्तिमार्ग प्रेम से भरा भक्तिमार्ग मनुष्य के मन को जंकृत कर देने वाला भक्तिमार्ग भागवतकार की तरह भक्ति को जीवन का मूल मानने वाला भक्तिमार्ग और अगर हम सास्त्र की भाषा में क चार प्रकार के भक्ति मार्ग सूर की कविता के विशे वस्तु बनकर आएं चार प्रकार की भक्तियों की बात सूरदास ने किया अब जब सूरदास जी विने के पदों के अंदर भगवान कृष्ण का स्मरण करते हैं भगवान कृष्ण की लीला का स्मरण करते हैं तो इस ली ज्ञान को बाद के आचारियों ने जिन्होंने सूर्दास को पढ़ा, सूर्दास का अध्यन किया, उन्होंने चार भागों में बाता है, सूर की इस भक्ति के चार पक्ष लोगों ने बनाए हैं, और सूर में ये गोशित किया, कि साहब ये चारों पक्ष सूर की भक्ति कवित भगवान के सामने हाथ जोड़कर भगवान की करुणा की अपेक्छा करना संकट में पड़े हुए व्यक्ति को संकट से उबारने के लिए भगवान का स्मर्ण करना सुर्वडास ने अपने प्रारंभिक पदों में विनय जहां से प्रारंभ किया है ऐसे प्रारंभ के पदों में इसी साधारण भक्ति की की है साधारा भक्ति मनें जन सामानने की भक्ति हमारी भक्ति कैसी है हमारे मन में पीड़ा है कस्ट है भगवान को इसमरण करते हैं कि प्रभो हमारे इस करुणा को दूर करना सूर्दास ने भी यह किया सूर्दास कहते हैं कि मनुष्य के पास भगवान की करुणा और दया दाच्छन के अलावा कोई अन्यमारग नहीं है अपने कश्ट निवारण का यह आस्रा है और इसी को अन्योक्ति के माध्यम से इसी को सूर्दास की एक बड़ी विशेश सहली है आप विद्यार्थियों को जरूर जानना चया अधूत है सूर्दास द्रश्टांत के सहारे अपने पदों को लिखने वाला हिंदी साहित का अकेला अचारे है सूर्दास द्रश्टांत माने उदाहरन देकर अपनी बात कहना और हर पद में यह उदाहरन माने पहली पंति में एक विशे रखना और फिर बहुत सारे उदाहरण देना और अंतमें पहली पंगति को सिद्ध कर देना ऐसे रिष्टान्त की सहाइता से उदाहरणों की सहाइता से सूर ने अपने भक्ति का विशय पृतिपादित किया और आप बताएे आप विध्यार्थी हैं हम सब भक्त लोग हैं हम लोग सूर की कविता का महत तो क्यों मानते हैं? क्योंकि हमें वो कविता समझ में आती है. संकराचारे का कथन हमें समझ में क्यों नहीं आता? क्यों? क्योंकि वो पारमार्थिक कथन है, थोड़ा कठिन है. आप देखिए, संकराचारे कहते हैं कि अपार संसार समुद्र मद् जतों में सरणम की मस्ति शूर ने यहीं से शुरू किया है इसी पद संकराचारी के इस विशे को समसे पहले उठाया क्यों क्यों कि संकराचारी का यह उद्धोष्ट संकराचारी से एक भक्त ने पूछा कि सहाब आप उत्तर से दक्षन तक कन्या कुमारी से लेकर करनाटक होते हुए पूरे भारतवर्श का प्रमण किया है मुझे एक सवाल का उत्तर देना महराज संकराचारे जी शंकराचारे जिने का पूछो भाई भक्त ने पूछा कि क्या है महारगी संसार में मुक्तिका बस इतना बता देना प्लबू यही सवाल सूर्दास से भी लोगों ने पूच अब देखिए संकराचारी और सूर्दास का अंतर आप देखिएगा आपको लगेगा कि कितना बड़ा महानाचारी है सूर्दास संकराचारी ने उत्तर दिया अपार संसार समुद्र मद्धे संमन जतों में सरणम की मस्ती क्या है साहब भगवान का सरण ही मार गहे अपार संसार के मध्य में संसार रूपी समुद्र के मध्य में मुक्ति का क्या मार गहे अपार संसार समुद्र मते संमन जतों में सरणम की मस्ती उस भगवान विश्व रूप भगवान के अंबुज रूप पैर ही संसार में मुक्ति का साधन है ऐसा भगवान संकराचारी कहते है और यही बात संकराचारी के इसी प्रश्णोत्तर से सूर्शागर का आविर्भाव है हमरे विद्यार्थियों ने अपने पाठिक्रम का पहला पद पढ़ा होगा देखिए कैसा संकराचारी के ही स्रेडी में अब देखे कितने बड़े आचारे हैं और सूरदास को मालुम था इसी संकराचारे पूरे भारत वर्श में ब्रमण करते हैं और गौगाट में बैठकर ब्रंदावन में बैठकर भगवान रंगनाथ के मंदिर में बैठकर सूर्शी सवाल का उत्तर देता है और इसे पहला पद बना देता है सूर्शागर का क्या कहता है चरन कमल बंदव हरी और सूर्दास का पत देखे चरण कमल बंदव हरिनाई जाकी क्रपा पंगु की रिलंग है अंधे को सब कुछ दर्साई संकराचारी की बात समझ में नहीं हाती लोगों को क्यों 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 कि बड़ा कठिन है भाई इश्वा स्वरूप भगवान के चरण अम्मुज रास्ता समझ में आएगा ब्रज भूमी के भक्तों को ये बात समझ में आएगी अवद भूमी के भक्तों को ये बात समझ में आएगी गाउं में अपनी किसानी करने रिक्ति को ये बात समझ में आएगी क्या आप बताईए नहीं समझ में आएगी लेकिन कृष्ण की इसी बात को सू बंदव हरी राई एक रास्ता है उसे राजा अक्रिष्ण के चरणों की बंदना करना संकराचारे ने भी मार्ग बताया विश्वई सपादाम बुज दीरगनों का बात नहीं समझ में आई सूर ने कहा चरण कमल बंदव हरी राई भगवान के चरणों में मन लगाना क्यों मन संकरा चारे का उधर हर न देंगे वल्लावा उधर हर न देंगे इस समझाने वेक्ति आयां को समझाने के लिए छंकरा चारे क Mdhr इसी लिए प्रेसे सूर सूऔर तुल सीसी इसली instruct ुरी के समान प्रकास जिसका पहले और प्रतिभा सूर की मेरा उत्तरदाई है सूर ने उधारणों से अपनी बात भारत वर्ष के घर घर में पहुचा दिन चरण कमलन बंदव हरी राई भगवान के चरण कमलों की बंदव ना करना क्यों करना अब देखिए प्रशन आएगा ना मैं आपसे कहूं कि आप अंग्रेजी पढ़ना आप दर्शन पढ़ना फिलोस्फी पढ़ना सामान्य ग्यान पढ़ना मैं ऐसा कहूं तो आपके मन में प्रशन नहीं आएगा कि ऐसा क साथ क्या फाइदा है मैं आपको फाइदा न बता हूं मैं आपको कारण न बताऊं और सीध्ड एक कारे करने को कहूं समझ में आएगी बाठ सुर की सेली देखिए पहली पंटी में कहा चरण कमलों बंदों हरी राई भगवान कर्ष्ण के चरन कमलों की बंदना करना, फिर कहा क्यों करना, जाकी क्रपा पंगुगी लंग है, यही पद है पहला, हम लोग व्याक्षा पूछते हैं, हम लोग परिक्षा में इस पद का संदर्भ पूछते है, कहता है सूर जाकी क्रपा पंगोगिरी लंग है अंडहे को सब कुछ दरसाई जिसकी क्रपा से लंगडा भी परवत लांग जाता है आश्यर देखी भगवान की क्रपा का चमतकार देखिए लंगडा है पैर नहीं है बले-बले परवता रोही साहब परवत नहीं चल पाते और स सूर हूं मुझे चीजे नहीं दिखती ना लेकिन जब मैं वरणन करता हूं तो विशय कहां से आता है दिखे अपना प्रमाल देता है पहले पद में ही ताकि विशय साफ हो जाए ताकि मन इस फष्ट हो जाए पहले पद में प्रमाल देता है ये साधारन बात है इसको हम सत्य स कोई का रोपती है जो सूर के पहले पद से निकल कराती है सूर कहता है कि अंधा हूं साहब लेकिन मैं सब कुछ देख सकता हूं कौन है कारण इसका इसका कारण भगवान क्रष्न के चरन कमलों की वंदना है देखिए कितनी मधुर भाव की वेंजना है चरन कमल बंदो हरी से क्या हुआ अंधे को सब कुछ दर से कितना प्रमाल भगवान सूर्दास स्वामी सूर्दास कहते हैं कि मैं खुद बैठा हूं भाईया किसी प्रमाल की जरूरत नहीं है मेरी कविता पढ़ लेना सूर्दास कैसे देख रहा है इन्हीं ज्यान चच्छूं से देख रहा है ये ज्यान चच्छू कैसे खुले हैं अंधे को सब कुछ कैसे दिखने लगा है चरल कमलों बंदों हरी राई भगवान के चरल कमलों की बंदना से ऐसा संभव हुआ है इसलिए किसी और के प्रमाल की आमशिकता ही नहीं कहीं संसार में प्रमाल खोजने की जरूरत नहीं है सूरदास कहते हैं कि ये मत सौचना कि मैं भगवान का भक्त हूं तो मुझे अंधे को दर्शन करा दिया नए कोई भी इंद्रिय तुम्हारी काम नहीं करेगी किसी भी इंद्रिय जन्य कष्ट से दुख ही रहोगे किसी भी इंद्रिय पिड़ा से परेशान रहोगे तुम ब कहता है जाकि बहरा सुनने लगता है मूँ की पुनी बोले ने लगता है रंक चले चटर धराई और जो रंक है जिसके पास कुछ नहीं है वो चमर चटर धराण करके सिर पे चलता है इसी अदब्भुत लीला वाले भगवान, स्याम सुंदर का, ब्रंदावन विहारी भगवान, स्याम सुंदर का मैं नाम लेता हूँ, और नाम प्रमार सहित लेता हूँ, मुझे पर क्रपा की है, इसलिए वह क्रपा को, उस क्रपा waking को सामने रख कर, उस दीपक के प्रभावों में मैं देख पाता हूं सूर दास स्वामी करुणा में अद देखे शैली देखे सूर आपको अपने पाठ्षक्रम के समी पदों में सूर की यही सैली मिलेगी कौन सी सैली है पहली लाइन में अपनी बात कहना चरण कमल बंदव हरी राई प्राफना करना कृष्ण की फिर दूसरी तीसरी चोथी पांचनी छठी में लाइनों में उदाहरनों से अपनी बात कहना जैसे इस पद में उदाहरण दिया और फिर अंतिम पंति में अपनी पहली पंति को पुष्ट करना सूरदास स्वामी करुणा मैं बार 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 बंद उती ही पाई बार बार बंद उती ही पाई इसलिए बार बार बंद ना करता हूं मैं कृष्ण की ऐसा ऐसी बात सिप आरंब किया है सूरदास ने और इसलिए सूरदास उसमान परंपरा के आचारे हैं जो संकराचारे से जुड़ती है वल्लभाचारे से जुड़ती है मद्धवाचारे से जुड़ती है भक्ति मार्गे से जुड़ती है पुष्टि मार्गे से जुड़ती है और नारद भक्ति सूत्र से जुड़ती, नारद का नाम आपने सुना होगा, नारद एक रिश्य है, जोना ने भक्ति सास्त्र को का प्रणयन किया था, और उसी नारद के ही एक सूत्र को लेकर भक्ति के सारे आचारियों ने काम किया है, चाहे वो तुलसी हों, चाहे वो सूर ह रूम चिध्र भगवान के नाम का इस्त्मरन करने लगे रोवा रोवा भगवान की भक्ति से फुलकित हो जाए ऐसी भक्ति है नारद ने का भक्ति सा तस्मई परम प्रेम रूपा इसी को सूत्रमान लिया है सूरणी और इसको सूत्रमान कर इसी मार्ग पर चलने का काम किया है इसलिए मैंने शुरू में बताया था कि इसलिए भक्ति के भागवत में जो वर्नित शुरूप है वो सूरु को प्रिय लगा है कौन से शुरूप है प्रेम में भक्ति का सुरूप चार प्रकार की भक्तियां सूरदास में मिलती हैं वो चार प्रकार हैं पहला प्रकार है साधा यही पहला पद बगवान क्रपा करना मुझपर क्यों कि तेरा तुझको अरपन क्या ला गे मेरा सहाब मुझे तो कुछ पता नहीं है मैं तो कुछ जानता हुं इसलिए तुम्हारी ही चीज तुम्हें मेरे पास कुछ नहीं है ये भक्ति के साधारण रूप एक दूसरी भी भक्ति सूर में मिलती है यह दूसरी Бपति का रूप है वीड़ाग्य पूरण भक्ति भक्ति के चार रूप सूर में है साधारन भक्ति वैराग्य भक्ति वैधी भक्ति और प्रेमा रूपा भक्ति ऐसे चार प्रकार भक्ति के सूर में मिलते हैं वैराग्य पूर्ण भक्ति कौन सी है जो स्वयं सूर राश जी रहे अपने गाउं सीधी से और गउगहाट जो 10-12 किलोमीटर दूर था घर छोड़क अधर गउगहाट बे रहने लगे वैराग्य किसी कहते हैं अपने संपूरेज about बढ़ी ट्याग कर देना 맞ि और यह वारगैय जो है न मीस पर पहली पार्ट साना एग को जीवन जिस ट्याग से महान बनता है आप जिस चीज से महान बनते हैं जिस चीज से बड़े बनते हैं, ऐसा बड़े बनने की पहली पाट साला त्याग है, इसी त्याग से वाईराग्य शुरू होता है, सूर ने भी किया, चुकि आपके कोर्स में या सूर सागर के जो पद हम युनिवर्स्टियों में पाठिक्रम में रखते हैं, वो पद वैधी और प्रेमा रूपा भ भक्ति के विशय को अर्थ देने के लिए, हम लोग सूर की इस वैधी भक्ति की थोड़ी चर्चा करेंगे, क्यों? क्योंकि विन्य के पदों से प्रारंब होकर इसी वैधी भक्ति का विस्तार है, सूर दूसरा पद, आप देखिए, आपके पाठिक्रम में दूसरा पद वहीं से इस वैधी भक्ति का अरंब हो जाए, अवी गति गति का चुकाहत नयावे, जों गूंगे मीठे फलकोरस अंतर गति ही थोड़ी पहली पंगति में विशय कहा, अवी गति गति का चुकाहत नयावे, और बाकी पंगतियों में फिर उधारन से अपनी बात को पुष् पूछे, आप उसे मारिये, नहीं नहीं बताना पड़ेगा तुम्हें कैसा लगा, कैसा लगा, बता पाएगा क्या, नहीं, अंतर गति ही भावे, ऐसा है भगवान का नाम लेने का आनंद, हम पूछेंगे, हम किसी महातमा से पूछेंगे, अब पूछते थे लोग सूर्धा है आपको इस भीड़ा बजाने में, इसकी का उत्तर दिया है, का साब, बता नहीं सकता, क्या नहीं बता सकते, एक उधारन सुनलो, जों गूंगे, मीठे, फलकोरा से अंतर गति ही भावे, ये तो साब वही है कि गुडखिला दिया गूंगे को, और पूछ रहे हो, उससे ज नाम संखिर्तन कर रहा हूँ ना, नमो रागवाए कर रहा हूँ ना, स्याम संदर, स्याम संदर कर रहा हूँ, राधा वल्लव वगवान कृष्न का नाम ले रहा हूँ, जानते हो इससी क्या होता है, अमित तोश उपजावे, मन प्रसन्न होता है, और इतना संतोश भाव पै करके बैठा हूं और अमित्तोष क्यों परित्वा करके क्योंकि जीवन में सब कुछ तो आप नहीं चोड़ सकते तो मन मन हमारा एक कोश है मनों में कोश कहते हैं उसे उसकोस में खाली जगादर भगवान के प्रेम से भर गई ना तो दूसरी जगहों के लिए दूसरी चीजों के लिए इस्थानी नहीं बचता इसलिए देखिए आप जो भगवान के भक्त लोग हैं उनको किसी और चीज की आशा या भी लाशा नहीं रहे जाए फिर कहता है परमस्वाद सवही सुनिरंतरामित तोश उपजावे असारहरण संतोस पैदा करता है मेरे कृष्ण के नाम क उच्चारण करना देखे यह यह दूसरा पद है सूर सागर का और यहां से आप कितने विस्तार को लेकर चलने वाला है सूर यह बात आप देखिए मन बाड़ी को अगम अगोचर सो जाने जो पावे यह जो मेरे श्याम सुन्दर का नाम है यह मन और वानी का विशे नहीं है यह अगम है अगोचर है जो जानता है वही आनंद पाता है किसी से पूछोगे तो बता नहीं पाएगा फिर सूरेक बहुत बड़ी गोशना करता है क्यों क्योंकि आप देखते हैं राजनेतिक दल होते हैं अपना मैनिफेस्टो बनाते हैं आप हैं अपनी कार्य योजना बन नाते हैं कि नहीं ऐसी ही योजनार कि सूर्शागर के इस दूसरे मैं तो इन सूर के पदों को मंत्र कहता हूं यह कविताएं नहीं हैं बलकि सास्त्र की तरह मंत्र हैं जैसे मंत्रों में अर्थ होता है ऐसा ही अर्थ है सूर के इन पदों में मंत्र है साथ यह सूर कहता है रूप और एक गुन जात जुगत अभी नेरा अलंब कित धावें, अब मेरी एक मजबूरी है, मेरी एक समस्या है, मेरी एक पीडा है, ये पीडा कौन सी है, वैदी भक्ती की पीडा है, इसा अब मैं जिन्वे जाके मुह माथा नहीं नाहीं रूप अरूप, पुहुप बास पातरा ऐसा तत्व अनूप ये जो आचारी लोग कहते गोंते हैं ये जो संकराचारी कहते गोंते हैं कि आत्मा परमात्मा दोनों एक हैं अज्ञान के कारण लग हुए हैं मैं जरा इस मार्ग पर चल नहीं पाता मैं सगुण भक्ति का उपासक हूं मुझे स्याम सुन्दर का मुझे स्याम सुन्दर की नासिका में जो मुक्ता पहनते हैं वो मुक्ता पसंद है मुझे स्याम सुन्दर के गले में जो वनमाला है वो वनमाला पसंद है आईसे Nee However आर यह पिर देखियं मैं बार-बार कह रहा हूं भागवत से प्रेर्णा है सूर की ये बात मैंने पहले पहले ही आपको बता यह बात जो सुर दूसरे पमे कांतर यमुना कूल कदंब मूल वर्ती नवगो पवधु विलास साली वनमाली वितनोतु मंगल करें। आज भी यही कहता है। नारद भक्ति के महाना अचारे नारद की भक्ति सूत्र के प्रणयन का अपनाना है। और ऐसा हमारे यहां जो सास्त्रों में भक्ति का जो स्वरूप है। तो वैधी भक्ति का सुरूप भगवान क्रश्न की जिस भक्ति का सुरूप सूर क्या मिलता है। वैधी भक्ति पर थोड़ी सी चर्चा आपसे करनी है। क्यों? क्योंकि यह विशय नहायर जरूरी है। लेकर उससे पहले साधारण वक्ति, वैराग्यपूर्ण भक्ति, प्रेम भक्ति और पुष्टमार्गी की भक्ति की थोड़ी सी चर्चा आइसे उदारण की रूप में चर्चा करके प्रमुक रूप से वैधी भक्ति की चर्चा करूंगा। क्यों? क्योंकि शूर की चर्चा भक्ति का रूप हमारे घर हाग्हर में है. हर घर में भक्ति यहОई रूप विध्यमान है। आप सूर की घोषना मेनिफेस्टों में कह रहा था राजनेतिक दल होते हैं अपना एक मेनिफेस्टों बनाते हैं हम ऐसे काम करेंगे इतने वरशों में यह करेंगे योजना आप भी योजना बनाते हैं सूर ने योजना नहीं अपना घोषना पत्र जारी कर दिया पत्र आप देखे शूर की गोशन देखे सूर ने अपना गोशना पत्र जारी कर दिया कहा भाईया सुनो जाको मनमोहन अंग करे भगवान स्याम सुंदर जिसे स्वैकार कर लेते हैं ना ताको केस खसे नहीं सरते बाल नहीं कोई बाका कर पाता उसका ताको केस खसे नहीं सरते जो जग बहर पर है, पुरा जग बहरी हो जाए, तो भी बाल नहीं बाका कर पाएगा, ऐसी घोषना सूर दास करते हैं, उस समय तक समाज में सामंतवाद विद्यान था, और ऐसे सामंतवाद में कुछ बड़े शक्तिशाली सो लोग भी थे, लोग उनकी भी भक्ति किया करते उनके याँ भी सलाम ठोकते थे, मता नवायाते को, सूर ने अपनी घोषना की दूसरे हिस्से में एक और बहुत मज़िदार बात कहीं, सूर कहता है, कहता है, जापर दीना ना थ ढरे, श्याम सुंदर की जिस पर करपा हो जाती है, इसलिए श्याम सुंदर की करपा पाना क् कुलीन बड़ो सुंदर स्वय जापर करपा करे, कुलीन कौन? जिस पर भगवान स्याम सुंदर की करपा हो जाए, महान कौन? जिस पर स्याम सुंदर की करपा हो जाए, बड़ा आदमी कौन? जिस पर स्याम सुंदर की करपा हो जाए, मतलब देखिए, राजा बड़ा नहीं, मेनिफेस्टो है सूर का, राजा बड़ा नहीं, बड़ा कौन? चापर क्रपा करें, कौन स्याम सुन्दर? वो क्या है? सोई बड़ो, वही बड़ा है, सोई कुलीन, और तो और सूर की घोशना देखिए, सूर पतित तरिजाय तनक में, जो प्रभु नेक धर है, नेक थोड़ी सिक्रपा से आम सुन्दर करेगा, तो धर जाएंगे, अब यह घोशना है, कहां से आई है, इस सिर्वत भागवत की घोशना है, सुकदेव जी महराज इन ही विश्यों को लेकर बैठते हैं, सुकदेव जी महराज ने जो कथा करी है, उस कथा का क्या मंत्र है, उस मंत्र को कि हम जीवन में, चाहे आप इसे भाग्यवात कह सकते हैं, क्या गोशना है शुकदेव जी कि हम अपना पुरशार्थ जिसे संसार में मानते हैं, वो अपना पुरशार्थ है नहीं, बगवत करपा है, अब सूर का पद देखिया, सूर की पंति देखिए, सूर्सागर का संद पुरुशार्थ मानत आती जूठी है सोई भाईया सब जूठा है अपना पुरुशार्थ मानकर तुम सोच रहे हो कि तुम अपने बाल बच्चों का पालन कोशन कर रहे हो तुम सोचते हो कि तुम अपने मात अपिता की सेवा कर रहे हो तुम सेचते हो कि इस्त्रस्ट के निय नाभादास ने मार्ग भी बताया आप केवल घोशना पत्र जारी कर देंगे चलेंगे नहीं उस पर मैनिफश्टो घोशित किया सूर ने और इसके बाद सूर ने रास्ता बताया बला अद्भूत रास्ता है सूर का इसलिए मुझे मैं बिल्कुन सहमत हूँ हूँ नाभादास के इस कथन से भक्तों के इस कथन से समीख्षकों के इस कथन से सूर तुलसी ससी उड़ुगन के सब्ला सूर दास सूर ये हैं साहित्ते जगत के क्यों देखे मेने stimulation की बात का इसा बड़ी हा रास्ता बताया लोगों ने पूछा होगा का कि महाराज हूं तो पुशिकारे में लगे रहते हैं हम तो राज़्य की सेवा में लगें हम तो साफ सैनिक हैं हम तो व्या पारी हैं हमारा दो जीवनी जी में बीता जा रहा है तो कैसे भगवान की करपा मिलेगी शूर ने कहा और गाकर कहा क्या जोलो मन कामना न छुट है मार्ग है, पुछ सा मार्ग है? जब तक तुम्हारे मन की कामना नहीं छूटेगी ना? मन कामना, क्या है मन कामना? वही संकराचारे वाली बात, त्रिश्णा, लोग, काम, क्रोध, मोह, मत्सर यही तो वासनाएं हैं, इनी वासनाओं में जब तक फसे रहोगे, जवलव मन कामन न चूते तब तक तुम रोज ये गउघात आओ, रोज आओ रंगनात के मंदिर, रोज आओ वरंदावन, रोज जाओ परिक्रमा करो वरंदावन की, रोज मठुरा में घंटी लेकर ढूंते रहो, कुछ नहीं होगा करना क्या है जब तक तरशना से नहीं मुक्त होगे तो तुम ब्रत रहो घंटी बजाओ रोज नहाओ तीन गंटे भगवान का भजन करो नहीं को अधोल मन का मनानं छूते तो लो कहा जोग ब्रत कीने विनु कन तुष को खूओ उधरamation केobra़ के अधोगविशष्टस। है उस भीज को हम अप्तों मशीने आ गई हैं नहीं तो पहले हमारे गाओं में कूट कर उसविज को निकाल लिया जाता था और वही चावल था आप ठावल में बदलना आनिवार यह है कि फिर अब उधरन देरा है ग्रामी वेजीवन का उधरन हर घर घर का उधरन Koreenko इसलिह तो घरग़र में सबस्थ करेट ह superfic जोग निए ब्रत की ए सब मोच सब correctly कोच चाल सब निकल जाए अब फिर उस भूसी को तुम कूटते रहो कूटते रहो तो कुछ कने कख निकलेगा जब चावल निकल गया है तो भूसी कूटने से अब चावल नहीं मिलेगा विनुकन तुसको कूट है ये भूसी कूटने से कण नहीं मिलने वाला ऐसे ही काम क्रोध मद लोग सत्रू है जो इतनों नहीं छूट है तो क्या करना होगा अब देखे कैसी सुन्दर भोषना सरल में संचेप में मंत्र की तरह बता दिया काम क्रोध मन लोग यहीं बात कभीरदास हर पद में गाते रहे कभीर के सब पदों में यहीं बात सूर ने एक पद में कह दिया काज़ भीया यह रास्ता है क्या रास्ता है काम क्रोध मद लोग सत्रू है जो इतना नहीं छूट है काम क् तो भगवान के भक्ति का मारग मिलेगा सूरदास से ग्यानयगति ज्हर तूटे ऐसा सूरदास थे हैं का मैं है की सूर सागर के जिस संदर्भ की तरफ अपने आमे और सूरक इभक्ति कविता की क्रिश्ण भक्ति धारा के जिन संदर्भों की और आपका ध्यान ले जाना चाहता था उधर थोड़ा से जरूर चलते हैं यह विशह है वैधी भक्ति का संदर्भ है वैधी वक्ति किसे कहते हैं वैधी वक्ति कहते हैं जो भक्ति उणिशा में करनातक में तमिल्लाडो में उत्तरप्रदेश में उत्तरभरत में पूर्वो तर में पश्चिम में पूर में भारत में स्रावत्र जिस भक्ति का परचार है ऐसे वैधी वादी भक्ति पहले मैं संस्कृत का मंत्र वता देता हुआ तो कि उसी का हिंदिय अनुवाद है सब्जेक्ट या है वादी भक्ति श्रवनं कीर्थनं विष्णों इस्मरनं पादसेवनं अरचनं वंदनं दास्यं सक्ष्ण आत्म निवेवनं यह वादी भगवान के नाम का स् वंदनना की अर्चनं वंदनन अकरना दास्यं इसको बहुत उठाया है कूर मैं द trib związ कि घंग टेंगे सूरिक्ट पढ़ेंगए तो आपको मैं उदारण से जरूर इस नवधा भक्ति का संदर्भाब को देना चाहूंगा ताकि जब आप पढ़ें तो भक्ति के इन श्रोतों के जो अजस्र जल स्रोत हैं जहां स्रेव से 15 मिशताब्दी से जहां भक्ति की रश्की धारा बह रही है आज तक बह रही है इन श प्राइयों में वो ब्रन्दावन में सूर के कंठ से प्रकत हुई यानि कि यह जो अजस्र श्रोत हैं कभी-कभी भूमी के नीचे दव जाते हैं जल का उद्वह देखा नदी का उद्वह किसी ना आप में से जिन लोगों ने जिन बंदों ने देखा होगा जिन मित्रों ने होगा जल के सुरोतों को पानी का गुद्वह पानी के रधिड़ा अशंमानस की जात देखत ही मिट जाएगा तारा प्रभाथ अले न कमिर में तो यानिकि बुल-बूल-बुल-बुल पुद्वह बुद्वे की तरह जल श्रोत से पानी निकलता हैर वही नदी बन जाता है बन जाता है। भक्ति के इस शूरतौ सूरशागर में छीपते। कहीं कहीं वो दिख जाते, कहीं कहीं नहीं दिख जाते, depth य। करुणा की धारा तो दिखती है, भक्ति की धारा तो दिखती है, प्रेम की धारा परवात्वान को जनना मतलब उस कृष्ण को जानना जिसकर तुम बंदन करते सूर को जानना वाने एक जीवन शैली है जिसे जान जाना है, ये मोक्ष पाने की अभिलाशा का जाग जाना है, प्रेम और करुणा का उदबाव है, रोम, रोम से प्रेम अभाव निकलने लगे, ऐसे महानव धरना है सूर को जाना, जो वेक्ति सूर को जान गया ना फिर उसे जेवन में कुछ जानने के आवशकता नहीं, क्यों? वेकति हो जाएगा वो तो स्यामस्दर की तड़ लीला भिहारी हो जाएगा स्यामस्दर निकर नहंनने क्ढ़िए इन आप घंगो बक्ति का अनुकरण, मधुर्ता का अनुकरण, माधुरे भाव का अनुकरण, प्रकर्ति, हम प्रकर्ति के किस रूप को पूझते हैं, आप बताईए, प्रकर्ति के ज्वाला मुखी रूप को पूझते हैं क्या, प्रकर्ति के बाल के रूप को पूझते हैं क्या, प्रकर्ति क आल रस विहर नसीला सोहां ही कोकिल विपिन करीला कानन सुधा वचन प्रतिपाली जिये की लवड पयोद मराली तुलिसी की पंटिये इस रूप को पूझते हैं भैया हमें प्रकरति के यह रूप पसंद है सूर ने इसी प्रकार की बात करी है नवधा भक्ति के नव बिंदू अजस्र श्रोतों की तरफ आपका ध्यान जरूर ले जाना चाहता हूं और ध्यान देना चाहिए ऐसे नौ उद्भव बिंदू कों से हैं कहां से यह नवरस की धारा पैदा हुई है कहां से इस्रवणम की रिटनम विष्णु इस्मरणम पादसेवनम अर्चनम मंदनम दास् सख्यमात्मनिवेद्रम की यह जो अजस्रधारा है यह किन-किन श्रोतों से निकली है उन श्रोतों की बात जरूर आप से क्यों क्योंकि यह श्रोत जानना अनिवार यह है पहला स्रोत स्रमण सुर्शागर में जो पहला स्रोत है इस भक्ति का वो है भगवान के नाम का स्रमण करना तुम जिससे प्रेम करते हो उसके नाम का स्रमण करना तुमारे जीवन की जो योजना है उस योजना का स्रमण करना बार-बार कान से सुनोगे तो कान ही तो रास्ता है विचारों के मन में जाने का नए विचार कहां से आएंगे साथ या तो आप देखकर जाने इन्द्रियों से तो आएंगे इन्द्रियों में कान का महत्तों क्या है जीवन के नए नवोन में सशालनी पृतिभा या तो मस्तश्क में पैदा होती है या कान के माध्यम से जिसे नि इसंदे विद्धोता का स्रमण मनन निद्ध्यासन रास्ता है प्रतिभः अभ्यास का विश्य है और अभ्यास्रमण का विश्य सूर कहते हैं जो यह लीला सुनए सुनावय सोरी भक्ति पाइ सुख़पावय पहला उद्भव भगवान की लीला जो सुनेगा लीला का गान करेगा वह वैधी भक्ति की पहली सीधी पर खळा हो जाएगा वो भक्त की पहली सीड़ी पर खड़ा हो जाएगा, नौ सीड़ी के उपरां तो भगवान का आस्रम है, पहली मंजिल है, कैसे पहुचोगे, कूद कर पहुच जाओगे, नौ सीड़ी आए चढ़ने को, अगर आप सीड़ी ओं पर चढ़के जाएगे, तो पहली मंजिल छूदिये जरण? हाथ पर तूट जाएंगे, बेकार हो जाएंगे और आप कूदेंगे, बल्कि वो आदमी नौ hen STUD म में पहुच जाएगा, जो पहली सीड़ी चढ़ा, दूसरी सीड़ी चढ़ा, दीसरी सीड़ी चढ़ा, चवरी, लेकिन सीड़ी कट्टे चड़ सकते हैं क्या तूर के हम पहली सीड़ी पर खड़ा रिखती की गोश्णा जो यह लीला सुने सुना है दूसरी सीड़ी क्या है भगवान के नाम का कीर्टन जो सुख हो तक गुपाल ही गाए देख करें हम सब बातरूम सिंगर हैं कि नहीं आप बताके हैं करके समे मगीत के मन का विकार करते हैं और इसक यह की किर्टन की सुरों पर बैटकर इसी कीर्तन के अच्षरों को पर बैठकर काम खुरोध तरष्णा लोभार वासना जैसे विचार बाहर निकल जाते हैं सरीर से इसलिए भगवान के नाम का किर्तन करना क्यों किक ये किर्तन से जो तुम्हारे जो तुम्हारे मुझे निकल रहा है उस नाध पर नाध अवशोशित करके जाता है किन सब्सक्राइब करते रहोगे तो भी वह आनंद नहीं मिलेगा कौनसा आनंद जो सूर ले रहा है है बबजा रहा है कौनसा आनंद अंधे कविशूरदास की जंकायर का आनं भगवान के नाम के के किर्टन का आनंद यह दूसरी सीधित नो सीनियां संचेप मैं बताता हूं तीसरी सीधि है तो भगवान के नाम का इस्मरन नहीं करना और फिर केवल मुह नहीं लगा रहे बहुत लोग हैं सूर के देगे इसी को कहता है मुँह में यह चूरी वाला रास्ता नहीं क्यों कि जब केवाल मूँसे, राम-राम कहोगे मूँसे कृstar कोहुगे मौडा पाए वए तो छूरी किसी को भूक दोगे इसलिए क्रिवाल को प्राप्ट करने कि प्राप्त करने की इस मैं की पर्से मैं और सिगरता से इस विशय को यह दरसल ऐसा विशय है जो हमरे जीवन के लिए भी उपयोगी है ऐसा चौथा चौथी सीड़ी सीडियों का नामों लेक करते हुए हम विशय की विशय की तरफ विशय की खत्म करने की तरफ आगे वड़ते हैं चौथी सीड़ी है पाद सेवन पांच वी सीड़ी है अरचना भगवान की अतिविचित्र रचना रच राखी परतिनगिरा बनी हरी जोस्की आरतिवनी ऐसे ही वन्दन है अगली सीड़ी पहला पद आपने पढ़ा ना पहला पद क्या है चरण कमल बंदव हरी राई वंदन अगली सीड़ी जिन दो आप देखिए हम किन सीड़ियों पर हैं सूर ने बिल्कुन साब साब बता दिया पहली सीड़ी कौन है भगवान की नाम का श्रन करना हम इस सीड़ी पर चड़ जाते हैं दूसरी सीड़ी कौन है किरतन करना तीसरी सीड़ी कौन है इसमरन करना चौथी सीड़ी कौन है भगवान के चरणों की सेवा करना पांचवी सीड़ी कौन है और चन करना छटवी सीड़ कौन है वंदन करना पांच सीड़ी के सूरदास ये पांच सीड़ीया पहले ही चढ़ चुके थे जब लिखने बैठे इसलिए उन्हाने छटमी सीड़ी से सूरसागर प्रारम्ब किया अब देखें कौनसी है वंदना यहीं से सुरू किया चरन कमल बंदव हरी राई जाकी करपा पंगुगे रिलंग है अंधे को सब कुछ दरसाई सूरदास स्वामी करुणा मया बार बार बंदव देखाई यहां से सुरू करता है और फिर साथवी आठवी सिड़िया कौन है यहां बैठा रह अध्या विन्यों शीदिया शोट जी दास्य सीड़िए दास्य भायों की भक्ति की सिड़िये मैं सेवक हुं भंण दांतहु हुं एसा माननेव अले सिड़ी आठवी सिड़ी मौन सेथी है सखा भायों की भक्ति की सीड़ी कैसी इस सीड़ी पर श्वहत मन लगा है सूरु Community दोस्तों में टक्रार होती है, शुर्ख ऐसा आनंद से वरण करता है, खेलनने को पाको को सञ्या, हरी हारे जीते स्री दामा खेलीजे, बाहर ब्रन्दावन में जंगल में गये हैं, सब गौलबाल और च्याम सुन्द, तोहां आम तोड़ रहे हैं, बेर तोड़ रहे हैं, फल स तोड़ते हैं तो एक जगह रखके और फिर यह होता है कि खाईए तो कौन बड़िया तेज खाएगा जो तेज खाएगा वो जीत जाएगा हम अमरूद रखते हैं और एक आदमी सब एक एक यह कहां कि पेट पर खार लो तो जिसकी गती तेज होगी वही तो जाना खाएगा शामसुंदर की गती बड़ी तेरह सूर नास में कहा जेवत च्छाक गाई विसराई सखा स्रीदामा कहा तसवन सो च्छाक ही में तुम रहे भुलाई भाईया तुम खानें सब को भूल जाते हो दूसरों का भी देंदिया करो ल्याए ग्वाल घेरी गो गोसुत देख श्या छीए ड्हाम तना अहरस बड़ाई यह आठवी सीडही है और लॉवी सीडही सबसे अठवपोर्ट सीडही है जिसके बाद कुछ बचता नहीं है यहत्म निवेदन की सीडही है फिर अपनी करुमा बाहर चलगने लगती है सूर में इस्थान-इस्थान पर यह करुमा चलकती दिखी है बार बार आत्मने वेदन की बात सूर ने कही है ये ये नव सीड़ियां हैं सूर के अहां और ये सूर सागर इनी सीड़ियों पर चल कर सूर सागर अपनी परणती को प्राप्त होता है सूर सागर अपने अर्थों को प्राप्त होता है लेकिन अब ये तो सेड़ियां हैं सोपान हैं लेकिन सूर सागर में मध्य में अनेक ऐसे प्रसंद भी हैं जो भक्ति के इन अर्थों को तो इस्पष्ट करते हैं लेकिन अवांतर कथा है एक ऐसी ही कथा है भ्रमरगीत की करते एक ऐसा ही रचनाविशय है भ्रमरगीत का रचनाविशय थोड़ी सी उसकी जपी चर्चा चूकि दो बातों की चर्चा आपके साथ करनी थी तो बहुत थोड़ी सी चर्चा उसकी ब्रमर्गीत के पहले वात्सल्य का वरणन किया है सुर्दाश्य श्याम नचावें जश्मति नंदरानी तारी दय दय गामें मधुरी म्रदु बानी यसोदा कृष्ण के साथ आंगन में खेल आंगन स्याम नचावें आंगन में स्याम को नचा रही है जसुमतिनन्दरानी तारी दैदाई गाव महीं ताली दे देकर खेल रही है मधूरी मर्दुबानी गीत गारी है ऐसा वातसलेखा चेत्रन पहले फिर अक्रूर जी महराज आ जाते हैं प्रंदावन से और स्यामसंदर को मान कर लेकर साथ लेकर चले जाते हैं तो फिर इसका चि तिहारे सुत की दया करती ही रहिए। वही ये शोधा जो ताली देदे के कृष्ण को नचाती थी अब रोती है। कोच यहां जो मेरा बालक कृष्ण है ना यहां मैं जबर जस्ति इसको खिला देती थी पता नहीं देव की समझ पाती होगी कि नहीं माता पर संका करती है क्यों क्यों क्योंकि दोनों का मनफरेंद से महरा हुए पहले यह चर्चा और इसके बाद गोपियों के विरह की चर्चा सूर ने की है यह तीन चर्चा प्रश्ट भूमी हैं ब्रमरगीत की और इसके बाद ब्रमरगीत का संदर्व सूर ने दिया है क्या है ब्रमरगीत थोड़ी सी यह चर्चा आपको जरूरी है गाओं की ब्रजबालाएं हैं गोपियां और ब्रजबालाओं के पास जो उद्धव को भेजते हैं स्याम सुन्वर उद्धव ग्यानमारगों को मानने वाले हैं भक्ति मारगों को नहीं मानते प्रेम मारगों को नहीं मानते अब जब नहीं मानते तो कृष्ण का भी उनसे म करना था और गोपियों की स्मृति भी करनी थी कि इस नाते सूर्शागर में एक खंड है उद्धो संदेश का खंड भ्रमरगीत का खंड जिसमें उद्धो को व्रंदावन बेज़ते हैं हम इस कथा के विस्तार में नहीं जाते लेकिन अब जब उद्धो प्रंदावर्ण पहुंच जाते हैं तो गोपियों से उनका संबाद होता है यही संबाद भरमरगीत पुरसंग है जा भेड़त हैं संबाद में मर्याद आए हैं उद्धो राजपॉरुष एवेवरद हैं वयद्वान हैं हो पियां गाउवर्ग की हैं उसी में तो अब उद्धो से कैसे बहस करें वारिया कथ हमलोगों को तो बहस करनी हो करें चाहे पुतिन बहुत करें हम बरावर भाव से बहुत करते हैं लेकिन हमारे गाओं में ऐसा संसकार नहीं है थोड़ा मर्यादा रखते हैं उतवाएं हैं गोपियां सीधे नहीं बहस करती बल्कि संबाद के समय ही एक भ्रमर उड़ता हुआ आता है तो उस भ्रमर को अनेक द्रंथों में युगों-युगों से परंपरा चली आ रही है कि कभी चंद्रमा को कभी चकोर को कभी चातक को कभी मेग को कभी चक्रवाक को इन प्रतीकों की सहायता से अपनी प्रेम वेंजना को बाड़ी देने का काम हमारे यां परंपरा से चलता आ रहा है इनी प् करें कि ये पहली पहली बार भ्रमर का प्रसंग कहां होगा तो मैं वो भी आपको बता दूने के विद्यारती जी कियासा करते हैं कि साथ पहली बार ये प्रसंग कहां आया होगा राजा दुश्यंत अपनी रानी वसुमति और सकुंतला ऐसी दो रानिया हैं दोनों रानियों के बीच प्रेम को लेकर चर्चा है दुश्यंत का मंदूजरी जगह लगने लगता है तो वहां भी भ्रमर की मदद से उपालंबह दिया गया है उपालंबह मने शिकायत की गई है भ्रमर गीत उपालंबह की कविता है ब्रमर गीत वाक विदग्धता की कविता है वारी चातुर्य की कविता है क्या कहते हैं वाक विदग्धता किसे कहते हैं वारी चातुर्य किसे कहते है या शिकायत किसे कहते हैं उपालंबह किसे कहते हैं हम कहते हैं ब्रमर गीत को कि उपालंबह कावे है क्या होता है उपालंब उपालंब होता है अपनी बात कहना शिकायद का और शिकायद भी किसे प्रिय socio जिसमें प्रिय के अनिष्ट के एक्ष्या नहीं है बलकि जो फहाव मर गया है उसके पुमरी जागरार का संकलत है बन में जैसे हम और ये उपालंब होता व्पृवन प्रिय में प्रेमी में होता अब कहते हैं जो दरारे हैं उन दरारों को शिकायत के माध्यम से भर दें वो निरुंद ढरा बने जाए ऐसा उपालम भकविता है गोपियों के मन दूर हो जाए और नहीं या जाए बिलाशा और नी कि अभिला शाह ऐसी अभिला शाह ब्रमर्गी तुमें गोपियों ने कि उद्धवाते हैं और आकर अपने ज्ञान अमारगी की बातें गोपियों को बताना चाहे हैं लेकिन जो चीजें पढ़ने से छूटती हैं जो महत्तुपूर्ण अंस है जिसे हमें जानना चाहिए अब उद्धव आगे और क्या संकल्प लेकर आए मन में कि जाके और गोपियों के मन को बदल देना है गोपियों को ज्यान वार्ग में प्रवर्त्य कर देना है और गोपियों के साथ संबाद होता है मिटिंग होती है और उद्धव कहते हैं कि मैं कौन राजपुरुस उद्धव श्यामसंदर का सखा उद्धव और मैं आक्यों आया हूं तुम लोगों से बात विवाद करने आया हूं मुझे सैंसंदर ने संदेश देने ठेजा है तुम्हारा कुषल चैंव लेने ठेजा है कि उस्समय कुषल चैंग विर्ट्विया यही रास्ता था ना यह जो ब्रजभूमी है जो अवद भूमी है यहां जब कोई कारिक्रम होता है तो ऐसे ही एक संदेश वाहक को हम कहते हैं कि जाओ भाई द्वार द्वार बोलाओ कि फलाने तारीक को फलाने के यहां विवाह है ग्रय पूजन है जर्मोत्सव है और ऐसा मुझ के संदेश को ही निवता मानते हैं अब चुकि हम दूर दूर हो गए पहले हम गाओं में सब लोग रहते थे तो इस संदेश से काम हो जाता है अब चुकि हम दूर दूर रहने लगे तो फिर इमेल के माध्यम से और दूर रहने लगे तो अब वाटसेप के माध्यम से और दूर रहने लगे कई कई साब संदेश्देने आया हूं मैं गोपियों ने कहा कि हम समझ गए अब देखें यहीं से सुरू होता है अधूत प्रसंग है आप पढ़ेंगे आपको बहुत आनन्द आएगा उद्धव कहते हैं मुझे स्याम सुंदर ने भेजा तुम्हें समझाने भेजा है अब पह इन तुम्हें है नहीं पठाए को स्याम सुंदर ने नहीं भेज आया या तुकि भेज ही नहीं सकते एगाा है मुंहें करोणा पजा और जएन McConnell कर नर्थ करने भेजेंगी वह जानते हैं मुंकि उपासि नहीं सकते कि लिवाव पद देखिये क्या अधभूत है सूर दास तुम्ही बीच भूलाने तुम भूल गया हो साब रास्ता भूलकर ब्रज आ गये हो आ गये हो तो तुम्हारा बहुत-बहुत स्वागत हम मिस्ठान से पत्र पुष्पफल दिव्य नईवेद्य से तुम्हारा स्वागत करेंगी लेकिन जूट न बोलो भया तुमको स्याम सु सत्य बताना तो उद्धौ ने कहा गोपियां है विचारी अपनी सोगंद दे कर पूछ रही है तो बात सही बताओंगा गोपियां क्या पूछती है सूर की लिखावट देखिया गोपियां पूछती है सूर स्याम जब तुम्हें पठाए जब सूर कहते हैं कि सूर स्याम जब तुम्हें पठाए जब तुमको यहां भेजा स्याम सुनर ने तो भेजते समय तब नेक हुँ मुसकाने तब मुसकुरा रहे थे क्या तुम्हें देखकर आओ गोपियों से मिलके आओ तब तुम्हें ज्ञानवार्ग की सर्थकता पना चलेगी सब्सक्राइब को plans Moon कि कि और के हैम सीधे पहले अंस पर आते हैं जहां पर अमार गीत का मंतप के प्रकट कर दिया है सूरने और वो मंतब एक पद में है वो पदा आपको जानना चाहिए परिक्षा में हम लोग लिखते भी हैं सीधे सीधे उद्धो कहते हैं भाईया इधर उदर की बात छोड़ो सीधे संदेशा सुनो सुनो गोपी हरी को संदेश है गोपियां भगवान स्याम संदर का संदेश सुनो क्या है संदेश बड़ा कठिन संदेश है आपको भी नहीं समझ में आएगा मुझे भी नहीं समझ में लीजे आपको समझ में आया के फुचयों को समझा रहें उद्धो सुन लीजे आप समझ में आये तो बताइएग site सूर्ण लिखा कारी समाध समाधि लगाओ करिसम अब भरंगी अति ध्याव और यह उनको उपदेश योग साधना करो साधना करो ये उनका उपदेश है स्यामसुंदर का और क्या उपदेश है तत्व ज्यान विनु मुक्ती नहीं है वेद पुरानन गई वेद पुरानों में तत्व ज्यान को सरोसरेष्ट कहा है तुम भी सी मार्ग का आचरन करो सगुण रूप तजी निर्गुण ध्याब एक चित एक मन में लाई एक परमात्मा को मन में धारन करके उसके नेक रूपों का चिंतन छोड़ते हुए ऐसा संदेश गोपियों को देने के लिए उद्धवाएं अब बताईए इतना कठिन संदेश गोपियां समझेंगी तकरार तो होनी ही थी संबाद तो होना ही था वो संबाद हुआ लेकिन मर्यादा अपनी वाड़ी की कुशलता से वाड़ी की चातुर से गोपियां और एक प्रकार से उद्धव को निरुत्तर करती हैं और बल्कि सच यह है कि उद्धव को अपने रंग में रंग लेती है कि दो तेन संदर्व जो सूर के प्रमुक संदर्व हैं जिनका की बड़ा महात्म है उन संबंधों की और आपका ध्यान ले जाना चाहिए गोपियां कहती हैं उद्धों से कि भाईया ठीक है तुम जो बात जानकर आये हो या तुम जो संदेश लेकर आये वो ठीक है लेकिन हमारी कुछ अपनी सीमाएं हैं हमारे पास एक मन है और वो मन से हम स्यामसंदर का इस्मरण करती हैं अब आप मुझे यह मार्ग बताएं कि मन एक है और उसमन में स्यामसंदर बसे हम आपकी भी बात का संवान करना चाहती हैं क्या करें उद्धों मन नाहीं दसवीस एक हुतों सो गयो स्यामसंग को आराध है इस एक मन था स्यामसंदर के साथ चला गया आपके पास कोई मार्ग हो तो बता दीजी एक और बात गोपियां दो बातों से शुरू करती है अपनी पूरी चार्चा एक और बड़ी महत्तुपुर्ण बात गोपियां कहती है आपको जानना चाहिए मुझे लगता है कि प्रतेक विद्यार्थी को जानना चाहिए क्यों क्योंकि सूर की सहली है दर्ष्टांत सूर क पिरचे पार निकल नहीं रहे हम तो आपकी बात मानना चाहती हैं स्याम सुंदर को मन से निकाल कर इस निर्वण की भक्ति करना चाहती है सूरदास ने एक कथा कहते हैं कहानी छोटी सी कहते हैं सूरदास वो कहानी हमें जरूर जानना चाहिए एक नदी है हम सुर्कमा गुगहट में सुनाते थे लोग एक नदी है उसमें छिछला जल बहरा है कम पानी है नदी में और नदी अजस्रधारा नदी की बहर है नदी के इस तरफ एक गाउं है और उस तरफ दूसरा गाउं है गोपियां कह रही है उद्धाओ को बता रही है अब नदी को पार करने के लिए नदी पार करना है नदी उथली है नदी को पार करना है तो पहले गाउं के लोगों ने सास्त्रों का ध्यन किया वज्यानिकों का ध्यन किया बड़े बड़े लोगों से पूचा किसा नदी कैसे जाती है तो क्या बताएंगे आप बताइए नदी कैसे पार करते हैं नाव से पार करेंगे इस्टीमर से पार करेंगे तैर कर पार करेंगे यही विदिया है ना सबने एक सुर से बताया कि नदी कैसे पार करेंगे तैर कर पार करेंगे नाव से पार करेंगे क्यों क्योंकि यही कि एक अमेरिका तक कि बड़ी ग्यानियूंज यि तो नदी पार कर ने मार पुल बना के पार करें है अब गोपियां उद्धव से कहते हैं के तुम्हारा योगा और सास्त्र का मार गये यह कहता है कि नाम से पार करना नदी को तैर कर पार करना नदी को और हम गोपियों के सामने एक संकट है क्योंकि हमारी यह जो नदी है जिसे हमें जो हमारे गाउं और दूसरे गाउं के बीच यह नदी है इस नदी में जल बहुत छिछला है था ही है नदिया था ही है कम जल है और यह कम जल पैदल पार किया जा सकता है देखिए गोपियों की चतुराई कि कहते हैं गोपियां कि यह नदी पैदल चलकर पार की जा सकती है हरिवुनन अनतना ओरे सूरदास कहाले कीजए था ही नदिया नः रे में जल कम है नाव चल नहीं सकती अब तुम पहते हैं हम पैदल पर कर लेंगी पैदल करें और तब उसी पर तब चल पाएगी नौका जरूरत ही नहीं है नौका की ऐसी अतुबुत देखे कितना कितनी वाणी चातुर यह आप देखिए गोपियों का यही भ्रमर्गीत का तक तो है उद्धव संदेश देते हैं कि निर्गुन का ध्यान करो उनके हर संदेश का उत्तर गोपियां देती हैं यही भ्रमर्गीत प्रसंग है और उत्तर कैसे देती हैं मर्यादा में उत्तर कैसे देती हैं उधरनों से उत्तर कैसे देती हैं सहियम में रहकर उद्धाव ने कहा कि सुनो उस परम परमात्मा कौनसा परमात्मा द्वैता द्वैत विलक्षान पार अब्रंभ परमेश्वर सत और असत से मुक्त जोतिर्मय चिदगुण सर्वसक्तिवान अलग निरन्यन उस परमात्मा का ध्यान करना तुम ऐसा संदेश उद्धाव ने दी गोपियां कहते हैं कि हम तो ऐसी इस वर को जानते नहीं हम तो गाओं की गौल बालाए हैं मूर खाए हैं हम का जाने तुम ही बता दो दो तीन सवाल बता दो तो फिर हम उसका ध्यान करें और ये बहुत महत्तोपूर्ण सवाल है सूर्दा सूर सागर का ब्रहमर गीत प्रसं अच्छा रहता हैं तो थी इसना कोन है जनने कोनः नारी को दासी कैसा कि हिरसमें अभिलासी इसने निरगृण के बारे में ठोड़ा सा बता दो ब्रमर तो हम उसने निरगृण को बजने लगें इसके माता-पिता कौन है बंदू-बांधो कौन है क्या पसंद है इसे क्या पीने में अच्छा लगना है गोपियां इसे पूछती अब इसका उद्धो उद्धो को निरुत्तर करने का संबाद है भ्रमर्गीत भक्ति की ज्यान पर विजय का संबाद है भ्रमर्गीत फिर गोपियां नरिणे भी दे मद्धृकर स्याम हमारे श्याम सUNDर है हमारे भगवान जोग व्पदेशो जिनके मन इसनके दस बीछ मन है मॉक्ष में कभी मॉक्ष में कभी माया में कभी इंद्रियों में कभी काम में कभी कुरोध में अ karate मो मुख 10-20 जिनके मन 10-20 ऐसे 10-20 मन वाले लोगों को जाके अपना उपदेश देना हमारे तो भीया एक कई मन है और उस मन में भी क्या है तिर्चे होई जो अड़े स्याम सुन्दर तिर्चे मिर्चे होकर अड़ गए हैं ऐसा संबाद चलता है गोपियां अपनी बात कहती है उद्धों से अनेक तरकों से कहती हैं कि हम निर्गुन परमात्मा का इस्मरण नहीं कर पाएंगी उद्धों कहते हैं कि नहीं नहीं यह तो कर नहीं है तो स्याम सुन्दर ने कहा है गोपियां कहते हैं कि हमारी अपनी विवस्ताएं हैं हमारी अपनी मजबूरिया है उद्धव पूछ लेता है कि भाईया कौन सी तुमारी ऐसी मजबूरी है उत्तर देखिए गोपियों का लरिकाई को प्रेम कहो वली कैसे चूटे ये ब्रमर पच्पन का प्रेम कैसे चूटे कहा कहो ब्रजनाथ चरित अंतरगत ही लूटे क्या बताएं भगवान स्याम ृ भजार मनोहर हमारी मजबूरी समझ लो Gone root है व्यूचक्यानी मंद रुनिचान अच्छी लगति है वह मंदमुखुराना अच्छा लगता है नटवर भेस नंदनन को नंदननन का नटवर भेस अच्छा लगता है वह विनोध वह वन ते आवने हमसे जो हसी खेल करते हैं वो हमें अच्छा लगता है उनसे वन का आना हमें अच्छा लगता है इसलिए हम तुम्हारी बात मानने की स्थिति में नहीं है हमारी भक्ति का जो श्रोत है वो आखों से होकर हमारी मन तक जाता है तुम्हारी भक्ति कानों से होकर तुम्हारे मन तक जा रही है हमारी भक्ति नेत्रों से होकर दोनों इंद्रियां है तै करो तुम महत्वपूर्ण कौन है तान महत्वपूर्ण है कि आख महत्वपूर्ण ह ये उद्धो तुम जिस ग्यान की बात कर रहे हो, ये ग्यान स्रवन इंद्री के माध्यम से आत्मा तक जाने का मार्ग है, इससे प्रवल इंद्री हमारी भक्ति के मार्ग में सक्री है, और ये प्रवल इंद्री हमारी नेत्र है, अखियां हर दर्सन को मूखी, काई से राति र लेने वाली है एक प्रार्थना है तुमसे उद्धों कौनसी प्रार्थना है बारक वह मुख्यान दिखा वह जिह दूह पीवत पतु कि लेकिन तुम हट पूर्वक नाओ चला रहे हो किस नाओ किस नदी में जो सरिता है सूकी जिसमें पनिये नहीं है पानी इतना कम है कि पैदल पार कर सकते हैं तुम अजवर जस्ति नाओ चला रहे हो सुनो उद्धाओ तुम नाओ में बैठ कर एक है स्थान पर बैठे रह जाओगे और हम पैदल चलकर नदी पार कर लेंगी तुम पार नहीं कर पाओगे अगर नदी पार करना ही लक्ष है तो तुम अपनी नाव में बैठे बैठे जीवन बीत जाएगा तुमारा क्योंकि सरिता में जल कम है नाव बहेगी नहीं तुम सिद्धांतर को लेकर जीते रहो हम ब्यवहार को लेकर जीती हैं हम पैदल चल कर ये नौका बिना नौका के नदी पार करके स्याम सुंदर के प्रत्यमारग का चरम प्राप्त कर लेंगी ऐसा ऐसी गोटियों की विजय की बात ब्रह्मरगीत के प्रसंग में बहुत बहुत तो पूर्ण है और इसलिए क्योंकि समय हो रहा है चार मिनट चार-पांच मिनट और बचा है तो चारी मिनट में अपनी बात खत्म करनी है इन बातों का प्रभाव क्या हुआ मैं यह यह पता देता हूं आप अ और यह भ्रमरगीत की विजह है गोपियों से उद्धो का संबाद है ठोप्रभव म पर में पड़ता मैं यह न тобой में यह ब्रहमर्गीत लिखे हैं लगभक सब ने लिखे हैं ब्रहमर्गीत की प्रभाव जया कि इस ब्रहमर्गीत का प्रभाव यह और गोपियों के संबाद 2401 गभाव यहे हैं ऑभाव जाता है और उद्धो गोपियों के संबाद के बाद जो कहते हैं वो मैं आपको जरूर आपका ध्याना करशन कुदर कराऊंगा क्यों कि यही भक्ति की विजय है यही भावना की विजय है यही प्रेम की विजय है यही आनंद की विजय है यही भक्ति की विजय है यही करुणा की विजय है यही मन के रों रों की विजय है जो विजय भरमरगीत प्रसंग में सूर के आँ दिखती उद्धव से संबाद खतम हुआ गोपियों ने कहा कि जाओ भई आब हो गया न विशे अब जाकर बता देना से हम सुन्दर से कि हम लोग मिल लिये सब बात कर लिये क्या बताओगे उद्धव कहती है उद्धव से पूछती है गोपिया कि क्या बताओगे अब ये तो हमें बत सावर हूं मैं तुम लोगों की भक्ति मार्ग पर जिनके संग सदा क्रीड़त हैं स्री गोवरधन धारी जिनके साथ गोवरधन धारी भगवान स्याम सुन्दर सदयों निवास करते हैं जो सदयों उनके सामीप कानुभव करती हैं उनकी अनुपस्थिती में भी उनके ऐसी गोपियों पर मैं बलिहारी हूं यहीं जा के बताओगा कि और सेगों कि छोती भी क्योंकि कि नहुं के घर माखन चुरते हैं। कि नहूं के संग दानी किने के साथ दान लीला करते हैं, किनी के साथ मान लीला करते हैं, किसी के साथ रास लीला करते हैं, किसी के साथ गोवरधन लीला करते हैं, ऐसी तुम गोपियों पर मैं बलिहारी हूं, यहीं जाकर मैं बताऊँगा, कि नहूं के संग जमुना तट वंसी तेरी सुनावत उन गोपियों पर मैं बलिहारी हूं जिनके साथ यमुना के तट पर वनसी वट पर वनसी की मधुर्वनी वजाते हैं और तो और उद्धों कहते हैं कि भाया मैं हार गया तुम लोग जीत गई सूरदास बली बली चरनन की उन चरणा पर मैं बलिहारी हूं होता है सूर सागर का प्रारंब कैसा है चरण कमल बंद वहरी राई जाकी कृपा पंडू गिरे लंग है अंदे को सब कुछ दरसाई ऐसा आरंब है सूरदास का और अंत कहां है प्रमरगीत का सूरदास बली बली चरनन की यह सुखम वही नित भावे मैं इन गोपियों के स्र करुणा इन भावों पर में बलिहारी हूं ऐसा संदेश लेकर उत्थो लड़ते हैं तो यह आज के दो विशे जिक थोड़ी ही चर्चा दरसलिये विशे बहुत विस्तार के हैं और अधिक समय की अपेक्षा थी एक विशे पर एक लेक्चर होता तो और आनंदा था लेकिन दो विश्यों की चर्चा हम लोगों ने 45-45 मिनट के दो खंडों में बांट करकी है और जो की आशा करता हूं कि आपको विशे समझ में आया होगा आप उरिशा के पुन्य भूमी के निवासी हैं हमारे अधिकांस विद्यार्थी उरिशा विश्य विद्याले उरिशा पुन बहुत बहुत आदर विख्य करता हूं अचशने विख्य करता हूं अधरबन करसिन की कःघ यता मन además सुर्दास आपके मन का विशे मन विशै हो जाए परिक्षा का विशै तो बन वान विशै वने आत्मा का विशै बने शुषद वर्यों हाट मैं हमारे मुडरेटर अब बारा बजा है हम अपनी चर्चा को यहीं पर विराम देते हैं ताकि कोई और कख्षा होगी सब का अभिशेग जी का हमारे जो टेक्नीसियन महोदें हैं उनका उड़िशा राज्य विश्विद्या लेका और ऐसे सभी बंधूओं मित्रों हमारे जो विद्यार थी हैं यह कर दो है करहन हों करेंय तो लीमृत्टरי के बेंसे हमवाद्यार की तांध मकरा सब algumas कृष्णक को बहुति सुक्ष मिलता है और अच है और आपको सुन्ना मुझे भी नहीं, शिर्फ ऐसे अकेले मुझे मुझे इन विद्याथियों को बड़ा अनन्द आता है। इस वज़र से प्रश्न बहुत सार आगा है विद्यातियों लगाता है प्रष्न पूछे हैं, तो मैं वही सिस्सामे जायना करते हुए विद्याथियों को प्रश्ण पहले आपकी समझ रखता हूँ, उसके उपरां तुम उसके सर चहचा करेंगे, तो कुछ विद्याथियों ने जो प्रश्ण पूछा है, मैं आपकी समझ रखता हूँ, तो रखने का प्याश कर रहा पूछती है कि प्रेम और भक्ति एक है या अलग है तो कितनी बड़ी बहूत उम्दा सवाल पूछा है क्या नाम है सट आपने बहुत महत्तव पूर्ण सवाल पूछा है प्रेम और भक्ति में कोई अंतर नहीं है इन दोनों का इस्थाई भाव रती है यही रती जब लोक की तरफ उनमुक हो गई तो प्रेम है स्रंगार है और यही भगवान की तरफ अगर यही रती भाव उनमुक हो गया तो फिर वही भक्ति है भक्ति और प्रेम के मूल भाव में इस्थाई भाव में कोई अंतर नहीं है एक ही रती भावमन में होता है, परमातमा से रती अगर हो जाए किसी को तो भक्ति, और अगर विशय वासनाओं से रती हो जाए, स्रंगार से रती हो जाए, लोक से रती हो जाए, तो स्रंगार कोई अंतर नहीं है, वस इतरही अंतर है, एक लोक प्रभावी है और दूसरी लोक कि अबशेक जी जी सदने वास आपका समय हुआ है तरसल 12 तक आपने कहा था मैंने ज्यादा समय ले लिया ना ना सर उसके लिए कोई ने विद्यार्थी आपको सुन रहे हैं सर इसलिए निरंतर बने हुए हैं विद्यार्थी उनके प्रेश्न कर में देखू तो बहुत लंबे लंबे बहुत लंबे प्रेस्ट पूछे विद्याति को प्रेस्ण तभी आते हैं से जो खच्छा अनंद्पुन हो जी सतु और एक मैं इसी क्रम में बढ़ता हूं आगे और प्रेस्ण लेता हूं एक विद्यार थी एक सेकेंड सर्थ पूछ रही है कि सुर्दास को वात्सल्य रसके समराइट क्यों कहा जाता है दरसल हमारे यहां जो भक्ति कविता है भक्ति कविता के अलग-अलग आयामों को अलग-अलग कवियों ने चुना है ज्यान का आयाम चुलिया कबीर दास ने भक्ति और ग्रहस्त जीवन का आयाम चुलिया तुलसी दास ने लेकिन वात्सल प्रति प्रेम से लिखा है इस प्रेम को इतने विस्तार से लिखा है सूर्दास ने इसलिए हम इन्हें वात्सुपिया और किसी ने नहीं लिखा तो किसको सम्राट कहेंगे हम जगही खाली है सूर्दास ने ऐसे रास्ते पर कदम बढ़ाया कि जगही खाली थी वहां इसलिए हुआ ही अकेले राजा है वहां के और मजे की बात है कि बाद में करते हैं कि बिना सूर्दास के भक्ति असंभव है क्या भक्ति काल की समय सिमा क्या बिना सूर्दास के संभव है कि देखिए कि सूर्दास के जीवन ब्रतांत का ठीक से पता नहीं है पता होता तो आप ज्यादा अच्छे से समझ बाते लेकिन एक कथा है कि सूर्दास एक अंध्य कूप में गिर जाते हैं और भगवान कृष्ण की प्रेरणा से क्रश्ण स्वरूप क्रश्ण स्वरूप म उनकी प्राण रच्छा की अब जब यह प्राण बच गए तब सूर्दास को समझ में आया कि साब जिस गहाँ में रहते थे कुए में आठ दिन पड़ा रहा चिलाते चिलाते मर गया कोई नहीं काम आया तो यह जो व्यक्ति काम आया है उसके प्रतिवन्हें अनुराग और ऐसे उधार चरित्र वाले ऐसे खरपा करने वाले भगवानन स्याम सुन्दर की भक्ति का उन्होंने पहले दिन से गायन प्रारम्न किया मजे की बात यह थी यह दुहूत प्रतिवात ही स्याम सुन्दर को अपने वचन समर्पित करने का तरीका केवल पद लिखना नहीं पत तो चोटी बात स्याम सुंदर को गाया है सूर दास ने गायन किया है आप सूर सागर जब पढ़ेंगे तो हजारों प्रकार की रागों में भगवान कृष्णी की अभ्यर्थना और प्रार्थना की है ऐसा भक्ति मार्ग का आचारे है और रही बात दूसरी की क्या सूर के बिना भक्ति मार्ग की पूर्णता सम्भल का हाँ बंदु ऐसा ही है बिना सूर की आत्मा को समझे बिना भगवान के प्रति अपनी करुणा को समर्पित किये बिना भगवान के प्रति रागात मक्ता का अनुभव किये अनन्यता का अनुभव किये प्रेम का अनुभव किये वात्सल्य का अनुभव किये जीवन पूरे ही नहीं होगा इसलिए अपूरणता बनी रहेगी अगर इस अपूरणता से मुक्तो नहीं तो सूर का पत्र चलना पड़ेगा अपने जी सर, एक प्रशन एक विद्याथी पूछती हैं, मैं आपको समख चेकता हूँ सर, वो पूछ रही है कि अगर काम, क्रोध, मोह, लोग को छोड़ने से ही भक्ति संभव होती है, तो क्या किसी भी धार्मिक स्थल पे, जो लोग रहते हैं, चाहिम अलग-अलग नाम से जाने, तो क्या उनकी जो धर्म के प्रति, जो प्रद्धा है, निष्टा है, क्या उसे हम भक्ति कह सकते हैं, यह भी बहुत अच्छा, यह समझने का सवाल है, इसका मतलब इस विद्यारती ने पूछा है, बहुत गंबीर है, मैं उस विद्यारती को बहुत साधुवाद देता बड़ी सीड़ियां चाड़नी पड़ती है, पहली सीड़ी है मन को निर्मल करना, शरीर को निर्मल करना, और मन की निर्मलता का यह आधार क्या है, काम, क्रोध, लोभ, मन को यह मन को गंदा करते हैं, इसलिए पहला काम मन को निर्मल करना फिर भक्ति शुरुवात होती है, इसलिए ये पहला पाठ है, केवल इतना होने से भक्ति नहीं होगी, इतना होने से केवल मन निरमल होगा तुमारा, फिर भगवान की क्रभा प्राप्त होगा। प्रषागी की समय होता है तो है पुछ पुछते हैं कि सूरदास के मुख्य कृटियों में सुर्सागर ऀसलिए आज साहीत लेहरी इनका जादा मतलब यह ज्यादा ज्यादा है जादा पॉप्लर हुए लोगों में जादा प्रसित्थी मिली और ऐसा क्या कारण है कि सूर सरावली कृटी उभर के नहीं आ पाई उतनी जितने बाकि इनकी दो रचनाएं उभर करके आती हैं वह एक विद्या थी है कुछ रही है मैं इन्हें ये उत्तर दूँगा कि दरसल है क्या ना कि सूर की बहुत रचनाएं हैं हमारे यहां सूर दास की रचनाएं प्रमाडिक तौर पर सब मिली नहीं है जो स्वयम सूर सागर है ना अब सूर सागर में देखी मैं यह तो कि बहुत महत्यपूरन सवाल है दो मिनिट ले लेकिन पद कितने हैं हम जो पढ़ते हैं उसमें कितने पद हैं 4-5,000 पद हैं केवल मात ऐसे ही सूर की रचनाएं सभी प्रमारिक नहीं मिली संकलन हुआ है बलकि जब यह ग्रियर्शन काम कर रहे थे तो ग्रियर्शन ने जिसे प्रमारिक माना कहा कि 60,000 पद हैं सूर में ग सूर सागर, सूर सारावली या साहित लहरी ये प्रमारिक तोर पर पूरी तरह उपलब्द नहीं हो पाई, संचे संग रहन हुए हैं, अब ये बताईए कि हम किस रचना में हमारा आनंद लगेगा, कहानी क्यों महत्त पूर्ण है, उपन्यास रचना क्यों जिंदा है, कविता क ये उमरी जा रही है, हमें होता ये है कि मन को आकरशित करने वाली जो रचनाएं होती है, उनकी तरफ सावानने विक्ति का भी मन लगता है, और हम लोग युनिवरस्टी का कोर्स बनाने वाली लोग, आप बताईए, उस विद्यार्थी से पूछ रहा हूं, कि सूरदास को ह में बताना है, तो हम गाओं में सूर का जो रूप है, वो आपके कोर्स में रखेंगे कि साहित लहरी को आपके कोर्स में रख देंगे, साहित लहरी को संगीत वाले पढ़ेंगे, आप म्यूजिक और आर्ट्स डिपार्टमेंट वालों से पूछेंगे, तो वो लोग ये नह विद्यार्थी पूछने कि ब्रहमर गीत में किनकिन अलंकारों का प्रियोक किया गया है जो महाकाव्य होते हैं उनमें लगभग सब अलंकार आ जाते हैं लगभग सब रस आ जाते हैं हैं सूर के यहां भी ऐसा ही है कुछ रसों को छोड़ कर लेकिन जब यह विद्यार्थी पूछ रहा है तो मुझे लगता है उसकी रूची यह जानने में है कि प्रमुख रूप से कौन से अलंकार कौन से रस यहां मात्तव पूर्ण बन पड़े हैं देखिए सूर का जो चरित्र है वो शब्दा लंकार में भी सूर की उतनी ही गति है जितनी अर्था लंकार में और अर्था लंकारों में भी उपमा जैसे अलंकारों का बहुत मन से प् क्यों यानि कि अर्था लंकारों में उपमा जैसे लंकार और शब्दा लंकारों में लगवग सब प्रकार के लंकार सूर में मिलते हैं सूर साधारन कभी नहीं है महा कवियों में नौरस आठा हुँ सिद्धी नवो निदी को सुक नंद की धेनु क्या रस खान ने कहा है ना त इसके भ्रम के निवारने के लिए पाठग्रम के अधार पर उपमा जैसे अलंकार और अनुपराश जैसे अलंकार महत्तो पूरुन बन पड़े तो मैं निश्यतर रूपस रूप को कहंगा कि उसvenue मिश्चुत रूपर मुझस सकते हैं और यसी का साथ सबसे पहले सब दहाने आपको अपने भीड्यात्य है आपने ग्यान से बहुत लाभ हांवीर कैसे, ग्यातियों कि नहीं मुझे भी बहुत लाभ वतन, इसलिए आपको बहुत भवाज धन्यवाद हेदय से, और आपको सुननना सवरें बहुत ही एक अलग सानुवव होता है, तो बहुत भवाद सर निश्चित ही मैं आप से आशा कर प्रश्न की भक्ति का चेत्र मानते हैं इसलिए उसका सब प्रकार से आधर है और सब प्रकार से समस्त निवेदन स्वाइकार है ऐसा कहले। अपने धर से अपने कॉल को एंड कर सकते हैं।